हेलो दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ में शेयर करने वाली हूँ चना दाल की चिक्की की रेसिपी। चना दाल यानी कि भुने चने की हम ये चिक्की बना के शेयर करेंगे, जिससे कि ये बहुत ही टेस्टी चिक्की आप भी इस makar sankranti में बना के आप इसके मज़े उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले एक कढ़ाई रख ली है, इसमें डाल देंगे हम एक छोटा चम्मच देसी घी।
अब घी के गर्म हो जाने पे इसमें डाल देंगे हम एक कप गुड़। तो गुड़ यहाँ पे तोड़ के हमने एक कप लिया है। तो इसको लो फ्लेम पे ही हम गुड़ को धीरे धीरे पिघलने देंगे। तो ध्यान रखिएगा कि गैस का फ्लेम लो रखिएगा, जिससे कि धीरे धीरे गुड़ गर्म होगा और ये अच्छे से पिघल जाएगा। गुड़ को पिघलने के बाद में इस मीडियम फ्लेम पे हम इसे एक दो मिनट के लिए पका लेंगे। बस इतना ही हमें पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। तब तक हमारा गुड़ पिघल रहा है तब तक एक चकले और एक बेलन को, एक स्पून को हम घी से ग्रीस कर लेंगे, जो कि आगे हमारी चिक्की बनाने के लिए काम आएगी। तो यहाँ पे देखिए गुड़ जो है थोड़ा और पिघलने के लिए रह गया है। तो थोड़ा अच्छे से पिघलने के बाद में एक दो मिनट ये देखिए गुड़ को हमने यहाँ पे पका लिया है। अब ऐसे एक बाउल में थोड़ा सा पानी लें और ऐसे ना इस गुड़ वाले पैक को यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे पानी में डाल के इसे चेक कर लें। इसे ठंडा हो जाने के बाद में ना इसे ऐसे तोड़ के देखें, यानी कि इसे जम के ऐसे टूट जा रहा है ना, यानी कि ये चिक्की बनाने के लिए एकदम परफेक्ट हमारा गुड़ जो है तैयार है। तो अब क्या करेंगे, हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें हम चना डाल देंगे। तो जो भुना चना होता है ना, इसके छिलके को हटा के इसे दो टुकड़े में हमने यहाँ पे कर लिया है और एक कप हमने यहाँ पे भुना चना लिया है और इसे हम ऐसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। बस अब यहाँ पे हमने गैस के फ्लेम को ऑफ किया है और यहाँ पे ना थोड़ा जल्दी से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद में जो हम चकले को घी से ग्रीस करके तैयार किया है उस पर हम इसे फैला देंगे। बस जो भी यहाँ पे ऐसे लगा है ना इस स्पैचुला में, उसको ऐसे स्पून की हेल्प से इसे हम निकाल देंगे और इसे थोड़ा सा हम फैला देंगे। और इसे थोड़ा सा ठंडा होने के बाद में ना इसे हम बेलन से बेल देंगे, यानी कि थोड़ा सा स्पून से इसे स्प्रेड कर ले, फिर इसके बाद में इसे बेलन से बेल दें। तो ये एक समान मोटाई की हमारी जो चिक्की है बन के तैयार हो जाती है और अच्छे से इक्वली एकदम फैल के तैयार हो जाएगी। तो बस अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे। तब तक के लिए क्या करेंगे ना, इसमें हम कट्स लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे चिक्की को इसे बेल के तैयार कर लिया है। अब इसमें कट्स लगा लेंगे ना, जिसके बाद हम इसको बाद में निकालेंगे तो ये जैसे जितने बड़े आप पीसेस में आप चाहेंगे उतने बड़े पीसेस में ये टूटते चले जाएंगे। तो ये इसे एक साइड से लगाया, अब इसके अपोजिट साइड से हमने यहाँ पे इसे कट्स लगा लिए हैं और इसे हम अच्छे से ठंडा होने जाने देंगे। तो इसे रूम टेम्परेचर पे ही छोड़ दें, इसे अच्छे से ठंडा हो जाने दें। उसके बाद में इसे अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद में इसे हम तोड़ लेंगे। तो ये देखिए हमारी जो चिक्की अच्छे से ठंडी हो गई है। तो चाकू की हेल्प से यहाँ पे एक साइड से इसे थोड़ा सा निकाल लेंगे। ये देखिए ऐसे जो हमने कट्स लगाए हैं ना, देखिए एक पूरे आसान से ही इसे निकलते चले जा रहे हैं सारे के सारे। और ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी ये सारी चिक्कियाँ बनके तैयार हुई हैं। तो दोस्तों आप भी एक बार ये चना दाल की चिक्की ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आप भी इस भुने चने दाल की चिक्की को बनाइए, इसके मज़े उठाइए। जल्दी मिलते हैं ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।